आज हम बनाएँगे काजू नमक पारे। इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक कप मैदा। इसमें डालेंगे हम एक छोटा चम्मच नमक, एक छोटा चम्मच अजवाइन और आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर। इसके साथ ही हम इसमें मौन के लिए डालेंगे तीन बड़े चम्मच जितना ऑयल। अब इसको हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। हम ऐसे चेक करेंगे, हमारी मौन एकदम परफेक्ट है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी का छींटा लगाते हुए अच्छा से आटा लगा लेंगे। हमको आटा थोड़ा सा टाइट लगाना है इस तरीके से। आटा गुथ गया है, अब हम इसको 10-15 मिनट रख देंगे। 15 मिनट हो चुके हैं, आटा अच्छे से सेट हो गया है। अब हम इसकी लोई बना लेंगे, बहुत ज़्यादा मथना नहीं है इसको। ये फटाफटा दिख रहा है, लेकिन हमको इसको ऐसे ही रहने देना है। इस तरीके से हमने इसकी दो लोई बना ली है। आप चाहें तो इसकी एक लोई भी बना सकते हैं। अब हम इसको बेलेंगे। अब हम इसको एक रोटी की शेप में बेल लेंगे। आप चाहें तो दो मोटी रोटी को बेल कर एक दूसरे के ऊपर रखकर फिर से बेल के उसको सेट कर सकते हैं। हम यहाँ पर एक रोटी को बेलने के बाद उसको फोल्ड कर देंगे। इस तरीके से एक रोटी को बेल लिया, अब इसको हमने फोल्ड करके डबल कर दिया। अब हम इसको फिर से बेल लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है। ऐसा करने से हमको जो काजू के बीच में जो काजू के दो टुकड़े जॉइंट होते हैं ना, वैसा वाला टेक्सचर आएगा इससे। ये बेल चुके हैं हम इसको। अब हमने यहाँ इसके जो एक्स्ट्रा पार्ट है रफ वाला, उसको पिज़्ज़ा कटर से इस तरीके से निकाल लेंगे। काजू का शेप देने के लिए हमने यहाँ पर राउंड कटर लिया है। आप इसकी जगह बॉटल का ढक्कन भी ले सकते हैं। पहले हम थोड़ा सा निकाल लेंगे। अब हम इसको आधे चाँद का शेप देते हुए कट करेंगे। देखिए एकदम काजू के समान कट हो रहा है। अब हम पूरा इसी तरीके से कट कर लेंगे। इस तरीके से कट कर लेना है। अगर आपके पास कटर नहीं है तो आप किसी भी बॉटल का ढक्कन ले सकते हैं। अब हम ये जो बाकी का रफ वाला हिस्सा है उसको भी मिक्स करके फिर से बेल के बना लेंगे। हमने यहाँ पर काजू इस तरीके से बनाए हैं। अब दूसरी तरफ हमने यहाँ पर तेल गरम रखा था। तेल गरम हो गया, उसको चेक करने के लिए हमने इसमें एक टुकड़ा डाला। आप देख सकते हैं कि वो धीरे धीरे ऊपर आया, यानी वो परफेक्ट टेम्परेचर है जैसा हमको चाहिए तेल का। अब हम इसमें धीरे धीरे करते हुए सारे काजू डाल दे रहे हैं। काजू को हमको मीडियम टू लो फ्लेम पर ही फ्राई करना है और इस तरीके से बीच बीच में चलाते रहना है ताकि वो अंदर से अच्छे से फ्राई हो जाए, ऊपर से लाल ना रहे। आप देख सकते हैं काजू अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब हम इसको निकाल लेंगे। सारे काजू हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे।
आप देख सकते हैं हमारे एकदम परफेक्ट फ्राई हुए हैं काजू। अब हमने यहाँ पर काजू लिए हैं फ्राई किए हुए। इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच चाट मसाला। इसके साथ ही हमने यहाँ पर लिया है पेरी पेरी मसाला। ये डालेंगे हम दो छोटे चम्मच। आप इसकी जगह पर मैगी मसाला भी ऐड कर सकते हैं या फिर ब्लैक पेपर या फिर लाल मिर्च पाउडर। आप कोई भी फ्लेवर दे सकते हैं। इसके साथ ही इसमें हम डालेंगे चुटकी भर काला नमक, वन फोर टी एस पी जितना। अब इसको अच्छे से मिक्स करते हुए टॉस कर लेंगे। हमारे काजू मसाला पारे तैयार हैं। आप देख सकते हैं कितने crispy बने हैं। काजू की तरह दो हो गए, आप देख सकते हैं कितना खस्ता बना है, देखिए। आपको हमारे काजू पारे का वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में बताएं, लाइक और शेयर करना ना भूलें।